नमस्कार बच्चों, इस वीडियो लेक्चर में हम लोग डिस्कस करेंगे क्लास इलेवेंथ के मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस। और ये जो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होंगे ये India Location चैप्टर के होंगे, जो कि चैप्टर नंबर वन है geography का क्लास इलेवन का। तो चलिए ट्वेंटी एमसीक्यूज को स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, फर्स्ट क्वेश्चन में क्या कहा गया। तो फर्स्ट क्वेश्चन देखिए कह रहा है इंडियाज टेरिटोरियल लिमिट। तो देखिए इंडिया की जो टेरिटोरियल लिमिट है further extends toward the sea up to dash nautical miles. तो कितने नॉटिकल माइल्स तक है इंडिया के टेरिटोरियल लिमिट, ये आपसे यहाँ पर पूछा गया है। तो देखिए फर्स्ट ऑप्शन दिया है twelve nautical miles, second option दिया है इलेवन, थर्ड दिया है ट्वेल्व, थर्ड फोर्थ दिया है थर्टीन। तो देखिए इंडिया की जो सी लिमिट देखी जाए या जो टेरिटोरियल लिमिट है सी की, वो कितने नॉटिकल माइल तक होती है, बारह नॉटिकल माइल तक होती है। और बारह नॉटिकल माइल में कितने किलोमीटर होते हैं, ट्वेंटी वन पॉइंट नाइन किलोमीटर होते हैं। अगर पूछा जाए वन नॉटिकल माइल में कितने किलोमीटर होते हैं, तो वन पॉइंट एट अप्रॉक्सीमेटली किलोमीटर होते हैं वन नॉटिकल माइल में। नॉटिकल माइल से जो सी होती है, जो ओशन होती है, उसके डिस्टेंस को मेजर किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर टू में कहा गया our dash boundary extends up to. अब हम लोग की कौन सी ऐसी बाउंड्री है जो six degree forty five minutes north से लेके latitude in the Bay of Bengal यहाँ पे एक्सटेंड करती है, आपको यहाँ पर बताना है। ठीक है, तो कौन सी ऐसी बाउंड्री हो सकती है जो यहाँ पर लाई करती है, मतलब इस लैटिट्यूड पे लाई करती है बे ऑफ बंगाल में, ये आपको बताना है। तो ये हमारी सदर्न बाउंड्री है। तो सदर्न बाउंड्री कहाँ पर लाई करती है, तो six degree forty five minutes north पे लाई करती है। नेक्स्ट पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्ड में कहा गया latitudinal and longitudinal extent of India are रफली अबाउट डैश डिग्रीज। तो अगर देखिए ये अगर भारत का मैप ऐसे मान लिया जाए क्वाड्रिलेटरल के रूप में, ठीक है, तो यहाँ से लेके यहाँ तक की डिग्रीज और यहाँ से यहाँ तक की जो डिग्री के टर्म्स में अगर डिस्टेंस देखें तो डिग्री के टर्म्स में जो डिस्टेंस है वो पूछी गई कितनी होगी। ठीक है, चाहे वो नॉर्थ साउथ डिग्री के बीच में डिस्टेंस पूछी जा रही है या ईस्ट वेस्ट के बीच में डिग्री पूछी जा रही है। ठीक है, ये आपका वेस्ट है और ये आपका ईस्ट है। ठीक है, तो ये आपसे डिग्री पूछी जा रही है कितनी होती है दोनों के बीच में, तो अप्रॉक्सीमेटली अगर आप देखेंगे तो थर्टी डिग्रीज आपको देखने को मिलेंगी। तो यहाँ से यहाँ तक के बीच में जो डिस्टेंस है वो डिग्री के टर्म्स में देखी जाएगी तो कितनी होती है, थर्टी डिग्रीज होती है। ठीक है, नेक्स्ट पे आते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन। अच्छा, एक डिग्री में आपको एक चीज ये भी पता होनी चाहिए कि वन डिग्री में कितने मिनट होते हैं, चार मिनट होते हैं। ठीक है, इसलिए अगर आप देखेंगे थर्टी डिग्री में कितने मिनट हो जाएंगे, तो थर्टी डिग्री में हो जाएंगे वन ट्वेंटी मिनट। ठीक है, इसीलिए कहा जाता है वेस्ट और ईस्ट के बीच में जो टाइम डिफरेंस है वो कितने देर का है, तो वन ट्वेंटी मिनट का है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्थ पे देखते हैं, actual distance measured from north to south extremity is. तो देखिए अभी हमने आपको बताया, जैसे मान लीजिए ये अर्थ का मैप ऐसे मान लिया जाए तो ये नॉर्थ से साउथ हो जाएगा, ये वेस्ट से लेके ईस्ट तक हो जाएगा। ठीक है, तो दोनों के बीच में जो डिस्टेंस है वो अप्रॉक्सीमेटली कितनी है ये आपको यहाँ पर बताना है। तो देखिए नॉर्थ साउथ में अगर डिस्टेंस देखी जाएगी थोड़ी सी ज़्यादा है, कितनी है, थ्री टू वन फोर किलोमीटर है। तो ये वाली डिस्टेंस कितनी है, थ्री टू वन फोर किलोमीटर है।
और वेस्ट ईस्ट वेस्ट अगर देखा जाए, ईस्ट वेस्ट में डिस्टेंस कितनी है दोनों के बीच में, तो ये है 2933 किलोमीटर। कितनी है? 2933 किलोमीटर। बहुत इंपॉर्टेंट डिस्टेंसेस को याद रखिएगा, तो ए ऑप्शन इसमें सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ पे आते हैं। फिफ्थ क्वेश्चन में कहा गया there is general understanding about the countries of world to select the standard meridian in the multiples of dash of longitude. तो देखिए जो स्टैंडर्ड मेरिडियन अलग अलग कंट्री का सेलेक्ट किया जाता है वो किस किसके मल्टी किसके मल्टीपल में सेलेक्ट किया जाता है, तो सेवन डिग्री थर्टी मिनट्स के मल्टीपल में इसको सेलेक्ट किया जाता है। ठीक है, या कह सकते हैं साढ़े सात डिग्री के मल्टीपल में इसको सेलेक्ट किया जाता है। तो नेक्स्ट पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स देखेंगे। सिक्स क्वेश्चन में कहा गया इंडियन स्टैंडर्ड टाइम, जिसको आईएसटी कहते हैं, आईएसटी आपको पता होगा इंडियन स्टैंडर्ड टाइम है, is ahead of GMT, Greenwich mean time, GMT कहते हैं इसको। ये लंदन में एक गांव है, वहां पर एक जगह है जिस जहां से ग्रीन जहां से स्टैंडर्ड लिया गया है पूरे विश्व का, जिसको ग्रीनविच मीन टाइम कहते हैं। ठीक है, तो जो आईएसटी है वो क्या है, आगे है। ठीक है, अब कितना आगे है आपको यहाँ पर बताना है, तो साढ़े पाँच घंटा आगे है, तो फाइव आवर्स थर्टी मिनट्स आगे है। और अगर डिग्री के टर्म्स में पूछा जाए कितना आगे है, तो eighty two minutes, eighty two degree thirty minutes ये आगे है। ठीक है, तो ऐसे आप लोग समझ सकते हैं इंडियन स्टैंडर्ड टाइम के बारे में। क्वेश्चन नंबर सेवेंथ पे आते हैं, USA has how many time zones. अब यूएसए के पास कितने टाइम जोन्स हैं, यूएसए में कितने टाइम जोन्स हैं आपको यहाँ पर बताना है। यूएसए में सात टाइम जोन्स हैं। ठीक है, अलग अलग कंट्रीज में अलग अलग टाइम जोन्स होते हैं। जैसे भारत में देखेंगे, अगर पूछा जाए भारत इतनी बड़ी कंट्री है तो कितने टाइम जोन है भारत में, तो भारत इतनी बड़ी कंट्री होने के बाद भी केवल एक ही टाइम जोन यूज करता है। नेक्स्ट पे आते हैं distance between the two longitudes towards the poles. तो देखिए अगर आप ये देखें, ये मान लीजिए हम लोग का अर्थ है कुछ इस तरीके से, सेंटर पे आपको पता होगा इक्वेटर होती है। ठीक है, ये आपकी कुछ ऐसी ऐसी आपको लाइंस देखने को मिलेंगी जिसको क्या कहते हैं, लैटिट्यूड्स कहते हैं। ठीक है, इसको क्या कहेंगे, ठीक है, तो ये जो हमने बनाया ये लैटिट्यूड्स हैं, आप ऐसे देख सकते हैं, ऐसे आपको देखने को मिलेगा अर्थ में। ठीक है, तो इस तरीके से कुछ ग्रिड लाइंस होती हैं जिसको लैटिट्यूड कहेंगे। अब लैटिट्यूड के जो बीच में डिस्टेंस है वो हर जगह क्या रहती है, सेम रहती है, आपको समझना जरूरी है। लेकिन अगर आप लॉन्गिट्यूड्स देखें, इसे मान लीजिए अगर लॉन्गिट्यूड्स बना दिया था तो लॉन्गिट्यूड जो बनते हैं कुछ इस तरीके से बनते हैं, ऐसे बनेगा फिर ऐसे बनेगा, ऐसे ऐसे करके आप अगर लॉन्गिट्यूड्स देखेंगे तो क्या होता है, लॉन्गिट्यूड्स की डिस्टेंस आपको बताना है पोल्स की तरफ क्या होती है। ठीक है, जब आप पोल्स की तरफ जा रहे हो, मतलब इक्वेटर से जब आप पोल्स की तरफ जा रहे हो तो आप देख पा रहे हो यहाँ पर डिस्टेंस ज्यादा और यहाँ पर जाने पर डिस्टेंस क्या हो रही है, डिक्रीज हो रही है। तो वही पूछा गया कि distance between the two longitudes, दो लॉन्गिट्यूड के बीच में डिस्टेंस जो होगी पोल्स की तरफ जाने पे क्या होती है, तो वो डिक्रीज होती है। तो यहाँ पर ए ऑप्शन सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ पे आते हैं, time difference of nearly dash between the eastern most and western most part of our country. तो देखिए फिर से वही आपको फिर से डायग्राम बता देते हैं। जैसे ये हम लोग का मान लीजिए प्यारा भारत है, अब यहाँ पर आते हैं, ये हम लोग की जो बाउंड्री है ये वेस्ट मोस्ट बाउंड्री हो जाएगी और ये eastern most boundary. Eastern most boundary कहाँ लाई करती है? तो अरुणाचल प्रदेश में लाई करती है, ठीक है। और अगर वेस्ट मोस्ट बाउंड्री बात करी जाए तो गुजरात में लाई करती है। दोनों के बीच में जो टाइम डिफरेंस है, ठीक है, अभी डिग्री का डिफरेंस देखा था, कितनी डिग्री का डिफरेंस आ रहा था, तो थर्टी डिग्री का डिफरेंस आ रहा था। और आपको बताया था वन डिग्री में कितने मिनट्स होते हैं, फोर मिनट होते हैं। तो थर्टी डिग्री में कितने मिनट हो जाएंगे, थर्टी डिग्री में मिनट हो जाएंगे फोर इंटू थर्टी मतलब वन ट्वेंटी मिनट। और वन ट्वेंटी मिनट का मतलब कितने घंटे हो गए, दो घंटे हो गए। तो यहाँ पर दो आर का डिफरेंस आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर two R is the correct answer. Next पे आते हैं क्वेश्चन नंबर यहाँ पर टेंथ देखेंगे। इंडिया का एरिया जो है बताया गया three point two eight million square kilometre. बहुत इंपॉर्टेंट ये वैल्यू है, याद रखिएगा कि जो इंडिया का एरिया है वो three point two eight million square kilometre है। और अगर वर्ल्ड के एरिया की बात करी जाए तो उसमें जो इंडिया का एरिया आता है वो टू पॉइंट फोर परसेंट है। जैसे मान लीजिए पूरे विश्व में जो एरिया है वो हंड्रेड स्क्वायर किलोमीटर है, मान लेते हैं कि पूरे विश्व का एरिया हंड्रेड स्क्वायर किलोमीटर है, तो उसमें भारत का प्रपोर्शन कितना है, तो भारत का केवल टू पॉइंट फोर स्क्वायर किलोमीटर का एरिया भारत के पास है, ठीक है। अब आपको बताना है जो इंडिया है वो कौन से नंबर की सबसे लार्जेस्ट कंट्री है वर्ल्ड में। तो आपको पता होगा सबसे बड़ी कंट्री जो है वो रशिया है, ठीक है। सबसे बड़ी कंट्री कौन सी है, रशिया है। इंडिया कौन से नंबर पे है, इंडिया है सेवेंथ नंबर पे। और इंडिया से सिक्स्थ पे अगर, अच्छा आपको पूरा ही बता देते हैं, पूरा आपको अगर पैटर्न पता चल जाएगा तो आपके लिए बहुत ज़्यादा आसान हो जाएगा। तो देखिए सबसे पहले हमने आपको बताया, सबसे पहले जो सबसे बड़ी कंट्री है वो कौन सी है, रशिया है। रशिया अगर देखा जाए, रशिया से छोटी कंट्री कौन सी है, तो रशिया से छोटी कंट्री मतलब दूसरे नंबर की कंट्री है कनाडा, ठीक है। कनाडा के बाद जो थर्ड नंबर पे एरिया वाइज आती है वो कौन सी है, वो है चाइना, ठीक है। चाइना पॉपुलेशन में अब सेकंड नंबर पे आ गई भारत से, भारत फर्स्ट पे आ गया, आपको पता होगा। थर्ड पे चाइना है, फोर्थ में अगर आप देखेंगे तो यूएसए है, जिसको यूएस कह सकते हैं। फिफ्थ पे देखेंगे, फिफ्थ पे आपका ब्राजील है, ठीक है। ब्राजील एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कंट्री है, फिफ्थ हो गया। इसके बाद सिक्स्थ पे भी बताया था ऑस्ट्रेलिया है, और सेवेंथ में कौन सा हमारा भारत है। और भारत से छोटी कंट्री अगर आप देखेंगे, मतलब आठवें नंबर पे देखेंगे तो वो हो जाएगी अर्जेंटीना। तो यहाँ तक तो आप लोग को फिलहाल याद होना चाहिए, इंपॉर्टेंट है ये। नेक्स्ट पे आते हैं, अगला सवाल देखते हैं, अगले सवाल में क्या कहा गया। अगले सवाल पे आते हैं question number eleventh, Hindu Kush and Sulaiman range are located in the dash of India. तो हिंदू कुश और सुलेमान रेंज जो है वो कहाँ पर लोकेटेड है, कौन सी साइड पे लोकेटेड है, ये नॉर्थ वेस्ट पे लोकेटेड है। तो अगर ये देखा जाए तो ये नॉर्थ हो जाएगा, ये वेस्ट हो जाएगा, तो इस तरफ अगर आप देखेंगे तो हिंदू कुश और सुलेमान रेंज लोकेटेड है, ठीक है। नेक्स्ट पे आते हैं, ट्वेल्थ में कहा गया India is located in the south central part of the continent of Asia. तो एशिया कॉन्टिनेंट का साउथ सेंट्रल पार्ट जो है वहां पर भारत लोकेटेड है, बिल्कुल ठीक है। Bordering the Indian Ocean in its two arms extending in the form of Bay of Bengal and Arabian Sea. तो अगर आप देखेंगे इधर क्या लाई करता है, इधर क्या लाई करता है पता होना चाहिए। तो इधर की ओर आपका अरब है, तो ये जो सी है इसको कहते हैं अरेबियन सी, ठीक है। और अगर आप इधर देखेंगे राइट साइड में तो बंगाल पड़ता है, तो इसको कहते हैं बे ऑफ बंगाल, ठीक है। तो ये बे ऑफ बंगाल है और नीचे इसके देखेंगे साउथ में क्या पड़ता है तो इंडियन ओशन पूरा नीचे है, ठीक है। तो इस तरीके से ये पूरी चीज़ हो जाएगी। तो ये जो स्टेटमेंट दिया गया बिल्कुल सही है, तो यहाँ पर ए ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 13 देखेंगे। थर्टीन क्वेश्चन में कहा गया island countries located in Indian Ocean which are our neighbours are. अब देखिए कौन कौन सी ऐसी आइलैंड कंट्रीज है जो हम लोग के नेबर में है, तो श्रीलंका एक आइलैंड कंट्री हम लोग के नेबर में है, बिल्कुल ठीक है। मालदीव्स भी नेबर में है, बिल्कुल ठीक है। तो इसमें क्या आंसर हो जाएगा, सी हो जाएगा, both and B are correct, तो दोनों के दोनों नेबर में है, ठीक है। तो आंसर इसमें कौन सा है, तो आंसर है ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। नेक्स्ट पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 14 देखते हैं। 14 में कहा गया which country separated from India by a Gulf of Mannar and Palk Strait. तो गल्फ, गल्फ ऑफ मन्नार और पाक स्ट्रेट से जो आ, मतलब एक तरीके से कह सकते हैं कौन जो ऐसी कंट्री है, गल्फ ऑफ मन्नार तमिलनाडु में पड़ेगा और पाक स्ट्रेट जो आपको पता होगा, जैसे मान लीजिए ये आपको कहा जाए तो ये जो है ये आपका श्रीलंका है, ठीक है। तो कौन सी ऐसी कंट्री है जो गल्फ ऑफ मन्नार और पाक स्ट्रेट से सेपरेट होती है, ये पूछा गया आपसे, ठीक है। तो इंडिया और श्रीलंका के बीच में जो गल्फ ऑफ मन्नार और पाक स्ट्रेट है वो सेपरेट करता है किसको किसको, तो इंडिया और श्रीलंका को सेपरेट करता है, ठीक है। तो इंडिया से किसको सेपरेट कर रहा है, श्रीलंका को सेपरेट कर रहा है, तो यहाँ पर बी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 15 देखते हैं, which one of the following latitudinal extent is relevant for extent of India's area. तो इंडिया का जो एरिया है, जैसे मान लीजिए ये आपसे कहा जाए तो ये हमारा इक्वेटर है, ठीक है, इक्वेटर मतलब जीरो डिग्री है। इसके बाद इंडिया कहाँ लाई करता है, तो इंडिया लाई करता है नॉर्थ पोल में, याद रखिएगा, ठीक है। अब नॉर्थ पोल में बहुत ऊपर नहीं लाई करता है, ठीक है, इक्वेटर से थोड़ा सा ऊपर लाई करता है। कहाँ लाई करता है, तो ये जो लैटिट्यूड आपको दिखाई पड़ रहा है ये वाला, ठीक है, ये जो लैटिट्यूड होगा ये है 8 डिग्री, ठीक है, 4 मिनट्स नॉर्थ। और अगर टॉप का लैटिट्यूड देखेंगे, नॉर्दर्न मोस्ट लैटिट्यूड देखेंगे तो ये कितना है, तो ये है 37 डिग्री 6 मिनट्स नॉर्थ। दोनों के बीच में अगर डिफरेंस देखेंगे तो अप्रॉक्सीमेटली डिफरेंस कितना है, 30 डिग्री का है, जैसे ईस्ट वेस्ट के बीच में था, ठीक है। तो यहाँ पर जो आंसर है वो ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, 8 degree 4 minutes north to 37 degree 6 minutes north. तो यहाँ पर जो ऑप्शन है वो बी ऑप्शन इसका सही है। क्वेश्चन नंबर 16 पे आते हैं। 16 में कहा गया the following country shares the longest land frontier with India. तो सबसे बड़ी बाउंड्री किसके साथ हम लोग शेयर करते हैं, बांग्लादेश के साथ शेयर करते हैं, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। सबसे छोटी बाउंड्री अगर पूछी जाए वो अफगानिस्तान के साथ शेयर करते हैं, ठीक है, अफगानिस्तान के साथ जो भारत है वो सबसे छोटी बाउंड्री शेयर करता है। क्वेश्चन नंबर 17 पे आते हैं, which of the following countries is larger in area than India. तो इंडिया से बड़ा कौन है इसमें से देखा जाए तो अभी हमने आपको टॉप 8 कंट्रीज बताई थी, तो उसमें तीसरे नंबर पे आपने देखना होगा, तीसरे नंबर कौन था, चाइना था। तो इंडिया कौन से नंबर पे, सेवेंथ नंबर पे है, और थर्ड पे कौन है, चाइना है। तो चाइना भारत से क्या है, बड़ा है।
नेक्स्ट पे आते हैं, which one of the following longitude is standard meridian for India. तो स्टैंडर्ड मेरिडियन भारत का क्या है, तो साढ़े बयासी डिग्री है, मतलब 82 डिग्री 30 मिनट्स ईस्ट। अब इसमें ईस्ट क्यों लिखा ये भी समझ लीजिए। जैसे मान लीजिए अगर बोला जाए ग्रीनविच मीन टाइम कहाँ पर है, तो ये आपका जीएमटी है, ये ग्रीनविच मीन टाइम है, ठीक है। अब ग्रीनविच मीन टाइम से हम लोग किधर आ रहे हैं, ईस्ट में ना, तो इंडिया मान लीजिए यहाँ कहीं लाई कर रहा है, तो ग्रीनविच मीन टाइम से ईस्ट में ही तो लाई कर रहा है इंडिया। और ये जो लॉन्गिट्यूड है भारत का वो क्या है, 82 डिग्री 30 मिनट्स ईस्ट। अब ईस्ट क्यों बोला गया, तो ईस्ट तो आपको समझ में आ गया क्योंकि ग्रीनविच मीन टाइम के ईस्ट में है। और यहाँ से इस वाली लाइन से जीएमटी से जो इंडियन स्टैंडर्ड टाइम है उसके बीच की जो दूरी है डिग्री में देखी जाएगी तो कितनी है, 82 डिग्री 30 मिनट्स है। इसलिए यहाँ पर जो हम लोग का स्टैंडर्ड मेरिडियन है भारत का वो क्या है, 82 डिग्री 30 मिनट्स ईस्ट है। नाइनटीन्थ क्वेश्चन में आते हैं, peninsular part of India extends towards the dash, ठीक है। तो पेनिनसुलर पार्ट जो है भारत का वो किधर एक्सटेंड करता है, ठीक है, टुवर्ड्स द इंडियन ओशन ये एक्सटेंड करता है। नेक्स्ट पे आते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा आज का आखिरी सवाल है। इसमें कहा गया India has coast line of dash kilometre in the mainland. तो मेन लैंड में अगर देखेंगे तो इंडिया की जो कोस्ट लाइन है वो कितनी बड़ी है ये आपको बताना है, तो 6100 किलोमीटर की है। याद रखिएगा बहुत इंपॉर्टेंट है, 6100 किलोमीटर की हमारी कोस्ट लाइन है किस पे, मेन लैंड पे। और साथ ही साथ एक और चीज़ देख लेते हैं, यहाँ पर एक और चीज़ कही गई है, 6100 किलोमीटर मेन लैंड की तो है, लेकिन अगर इसमें सब कुछ जोड़ दिया जाए, मतलब यूनियन टेरिटरीज अंडमान निकोबार को भी जोड़ दिया जाए तो 7517 kilometre total land bound, total हमारी इनलैंड को मिला के जो हमारी टोटल ये कह सकते हैं बाउंड्री हो जाती है, कोस्टल बाउंड्री, वो कितनी आती है, 7517 किलोमीटर की हो जाती है, ठीक है। अब यहाँ पर जो अंडमान एंड निकोबार है वो कहाँ पर है, तो बे ऑफ बंगाल में है। लक्षद्वीप कहाँ पे है, अरेबियन सी में है। ये भी दोनों इंक्लूड कर लिए जाएंगे तो हमारी जो कोस्टल बाउंड्री है वो 7517 किलोमीटर की हो जाएगी। तो इस तरीके से हम लोग ने 20 MCQs डिस्कस किए जो geography Chapter 1 के थे। इसके अलावा जितने भी चैप्टर्स के MCQs होंगे वो प्लेलिस्ट में डाल दिए जाएंगे, आप प्लेलिस्ट को देख सकते हैं और अपना रिवीजन अच्छे से कर सकते हैं। तो अभी के लिए फिलहाल इतना ही। Thank you very much, good bye, जय हिंद।